हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं एक्यूट इन्फ्लामेशन की। तो पिछली वीडियो में हमने बात किया था ओवरऑल इन्फ्लामेशन की, वहाँ पे हमने फाइव कार्डिनल साइंस देखे थे और सारी चीज़ें हमने देखी थी। उसके बाद आइए हम इसका जो दो टाइप होता है एक्यूट और क्रोनिक, उसमें से एक्यूट की बात करते हैं। तो देखिए एक्यूट इन्फ्लामेशन का क्लासिकल फीचर क्या होता है, तो transient and early response to injury और इन्फेक्शन। इंजरी या इन्फेक्शन का जो अर्ली रिस्पॉन्स होता है, जो ट्रांजिएंट भी हो सकता है, इसको हम एक्यूट इन्फ्लामेशन बोलते हैं। और characterise by neutrophils in tissue. तो neutrophils जो होते हैं ये एक्यूट इन्फ्लामेशन का बहुत बड़ा साइन है, ठीक है। जबकि क्रोनिक में क्या होता है, मोनोसाइट होता है। तो वही न्यूट्रोफिल इन टिश्यू यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है इसका। तो देखिए यहाँ पे दिखाया गया है। और उसके बाद फिर है ऑफन विद एसोसिएटेड एडिमा। तो इसमें एसोसिएटेड एडिमा भी हमको देखने को मिल सकता है, ठीक है। मोस्टली एडिमा भी हमको देखने को मिलेगा। और ये रैपिड ऑनसेट होता है, second to minutes and short duration. तो ये बहुत जल्दी शुरू होता है और बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। और represent a reaction of innate immune system. तो ये इन्नेट इम्यून सिस्टम को ये रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि शुरू में जब इन्फ्लामेशन शुरू हुई तो वहाँ पे टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट वर्क नहीं करती हैं, बल्कि क्या है, इन्नेट इम्यून सिस्टम हमारा जो होता है neutrophils मेनली ये वर्क करता है। तो ये represent a reaction of innate immune system, less specific. तो ये लेस स्पेसिफिक होता है, तो वही होता है कि less specific response than chronic inflammation. तो क्रोनिक इन्फ्लामेशन के रिस्पॉन्स से ये कम स्पेसिफिक होता है एक्यूट इन्फ्लामेशन। और इसके स्टिमुलाई क्या क्या होते हैं, तो देखिए infections, trauma, necrosis, foreign bodies. तो इस वजह से एक्यूट इन्फ्लामेशन शुरू होता है। इन्फेक्शन बहुत बड़ा कॉज है, ट्रामा में भी इन्फ्लामेशन शुरू होगा, ये भी एक्यूट होता है, नेक्रोसिस और फॉरेन बॉडीज़ की वजह से। और उसके बाद फिर देखिए मीडिएटर्स। तो मीडिएटर्स कौन-कौन से होंगे, तो देखिए ये मीडिएटर्स सिर्फ ये याद करने वाली चीज़ें हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा समझने वाली चीज़ें नहीं हैं। तो देखिए toll like receptors, arachidonic acid metabolites, neutrophils, eosinophils, antibodies, वो भी प्री एग्जिस्टिंग, क्योंकि ये इन्नेट इम्यूनिटी को शो करता है। और mast cells, basophils, complement system और हैगमैन फैक्टर यानी फैक्टर ट्वेल्व। तो ये सारे इसके मीडिएटर्स हैं और इसको हम याद ही कर सकते हैं, ठीक है, इसको हम याद करना ज़रूरी है। और उसका फिर है इन्फ्लामेसोम। तो इन्फ्लामेसोम क्या है, देखिए साइटोप्लाज्मिक प्रोटीन कॉम्प्लेक्स। तो ये साइटोप्लाज्मिक प्रोटीन कॉम्प्लेक्स होता है that recognise products of dead cells. तो ये डेड सेल के प्रोडक्ट को रिकॉग्नाइज करता है, माइक्रोबियल प्रोडक्ट्स को रिकॉग्नाइज करता है और क्रिस्टल्स को ये रिकॉग्नाइज करता है, जैसे यूरिक एसिड क्रिस्टल्स को। फिर जब इसको रिकॉग्नाइज कर लेता है उसके बाद ये एक्टिवेट करता है इंटरल्यूकिन वन को और इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स शुरू कर देता है, ठीक है। तो ये इन्फ्लामेसोम का काम क्या है कि ये dead cell, microbial product, crystals को सेंस करता है, उसके बाद इंटरल्यूकिन वन को ये सिक्रेट करता है और इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स शुरू हो जाता है। इसी को हम बोलते हैं इन्फ्लामेसोम, ठीक है। तो हमने इन्फ्लामेसोम भी देख लिया कि ये इंटरल्यूकिन वन को सिक्रेट करके इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स क्रिएट करता है। और उसके बाद फिर कंपोनेंट क्या होते हैं, एक्यूट इन्फ्लामेशन के दो कंपोनेंट होते हैं, एक सेलुलर इवेंट होता है और एक वेस्कुलर इवेंट होता है। तो सबसे पहले वेस्कुलर इवेंट देखते हैं। तो देखिए वेस्कुलर इवेंट में वैसोडाइलेशन, जिसकी वजह से हमको क्या देखने को मिला था, rubor and calor, redness and calorie generate यानी हीट। तो ये हमने वैसोडाइलेशन में बात किया था पिछले वीडियो में। तो देखिए वैसोडाइलेशन की वजह से increase blood flow and stasis, blood flow increase हो जाएगा और स्टेसिस देखने को मिलेगा, एंड इंक्रीज एंडोथेलियल परमेबिलिटी। तो ये एंडोथेलियल की परमेबिलिटी जो है ये इंक्रीज हो जाएगी। क्यों? Contraction of endothelial cells open inter endothelial junction. तो ये इंटर एंडोथेलियल जंक्शन जो है, फिर जब ये सेल कॉन्ट्रैक्ट होंगे तो ये ओपन हो जाएगा, इसकी वजह से परमेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी। ये वेस्कुलर इवेंट हुआ। और सेलुलर इवेंट क्या हुआ, तो देखिए एक्स्ट्रावेसेशन ऑफ ल्यूकोसाइट्स। तो ल्यूकोसाइट्स, ये देखिए ल्यूकोसाइट्स ये मोस्टली जब सर्कुलेशन होता है हमारा लीनियर सर्कुलेशन, उसमें ल्यूकोसाइट्स बीच में होते हैं। फिर ये बीच से लेके बाहर आते हैं, बाहर आके मतलब बीच से लेके पहले किनारे आएंगे और उसके बाद फिर ये चले जाएंगे इंटरस्टिशियल टिश्यू में। इसी को बोला गया extravasation of leukocytes, mainly neutrophils. तो neutrophils देखिए एक्स्ट्रावेसेशन इनका हो गया। फ्रॉम पोस्ट कैपिलरी वेन्यूल्स, तो पोस्ट कैपिलरी वेन्यूल्स से ये देखिए बाहर आ रहे हैं, एक्स्ट्रावेसेशन हो रहा है। और accumulation of leukocyte in focus of injury, तो ये जो फोकस ऑफ इंजरी है, जहाँ पे इंजरी हुई है, इन्फेक्शन हुआ है, इस जगह पे ल्यूकोसाइट आके एक्युमुलेट हो जाएंगे और इसी वजह से फिर यहाँ पे ल्यूकोसाइट एक्टिवेट हो जाएंगे। जब ये एक्टिवेट होंगे तो बहुत सारे ल्यूकोसाइट को ये कॉल करेंगे, मीडिएटर सिक्रेट करेंगे, तो उससे ल्यूकोसाइट यहाँ पे आएंगे। और ये देखिए वेस्कुलर इवेंट होता क्यों है, तो देखिए to bring cell and protein to site of injury और इन्फेक्शन। तो जब वेसल डायलेट होगी तो यहाँ पे ज़्यादा प्रोटीन और सेल्स आएंगे साइट ऑफ इन्फेक्शन पे और ये रिपेयर करने के लिए हेल्पफुल होंगे। तो वेस्कुलर इवेंट का फायदा ये हुआ। और सेलुलर इवेंट में क्या होता है, तो देखिए leukocyte extravasation has four steps. इसमें फोर स्टेप्स होते हैं, migration and rolling, adhesion, transmigration and migration, जिसको हम कीमोट्रैक्शन बोलते हैं। तो ये चारों स्टेप हम अगली वीडियो में सेपरेट बात करेंगे, ठीक है। तो ये हम सेपरेट बात कर लेंगे अगली वीडियो में। और उसके बाद फिर यहाँ पे देखिए ये एक्यूट इन्फ्लामेशन का आउटकम क्या होता है, एक्यूट इन्फ्लामेशन कैसे होती है, हम मीडिएटर की बात कर चुके हैं, कंपोनेंट की बात कर चुके हैं। फिर एक्यूट इन्फ्लामेशन का फायदा क्या होता है या आउटकम क्या होता है, ये यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले रेजोल्यूशन एंड हीलिंग, रेजोल्यूशन या हीलिंग हो जाएगी सबसे पहले, ये चीज़ देखने को मिल सकती है। तो इसमें देखिए इंटरल्यूकिन टेन और ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा, इसका रोल होता है, तो यहाँ पे हीलिंग हो जाएगी, बात ही खत्म। या हो सकता है कि ये एक्यूट इन्फ्लामेशन परसिस्टेंट हो जाए, तो इसकी वजह से परसिस्टेंट एक्यूट इन्फ्लामेशन हमको देखने को मिलेगा और यहाँ पे इंटरल्यूकिन एट मीडिएटर होगा। और उसके बाद फिर देखिए यह हो सकता है कि एब्सेस का फॉर्मेशन हो जाए, एक्यूट इन्फ्लामेशन के बाद एब्सेस का फॉर्मेशन हो सकता है। तो ये देखिए acute inflammation walled off by fibrosis, तो फाइब्रोसिस हो जाएगी, ठीक है। तो इसको हम एब्सेस बोल दिए। एब्सेस का फॉर्मेशन हो सकता है एक्यूट इन्फ्लामेशन के बाद, या ये एक्यूट इन्फ्लामेशन ये क्रोनिक में कन्वर्ट हो सकती है, ठीक है। वही देखिए क्रोनिक इन्फ्लामेशन हो सकता है। तो देखिए antigen presentation by macrophage and other antigen presenting cells, तो एंटीजन प्रेजेंटेशन मैक्रोफेज से या दूसरे एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल्स से होगा, और यहाँ पे एक्वायर्ड इम्यूनिटी अब काम करने लगेगी। तो वही है कि एक्यूट इन्फ्लामेशन क्रोनिक इन्फ्लामेशन में कन्वर्ट हो जाता है, हो सकता है, ज़रूरी नहीं है लेकिन हो जाता है अगर हम ट्रीट ना करें। और उसके बाद फिर देखिए जब ये एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल एक्टिवेट हो जाएंगे तो देखिए activation of C D four positive T helper cells, तो C D four positive T helper cells activate हो जाएंगे, ठीक है। ये हमको देखने को मिलता है क्रोनिक इन्फ्लामेशन में, और एक क्रोनिक इन्फ्लामेशन ये एक्यूट इन्फ्लामेशन की वजह से हो रही है, या स्कैरिंग हो जाए तो स्कैरिंग भी हो सकती है। तो हमने एक्यूट इन्फ्लामेशन के पांच आउटकम देखे, पहला कि हीलिंग हो जाएगी, दूसरा परसिस्टेंट एक्यूट इन्फ्लामेशन हो जाएगा, और तीसरा फिर एब्सेस का फॉर्मेशन हो जाएगा, क्रोनिक इन्फ्लामेशन या स्कैरिंग। और उसके बाद फिर देखिए macrophages predominate in the late stage of acute inflammation. तो एक्यूट इन्फ्लामेशन के लेट फेज में मैक्रोफेज प्रीडोमिनेट हो जाते हैं और वो पीक पे होते हैं two to three days after onset. After onset two to three days पे मैक्रोफेज यहाँ पे ज़्यादा वर्क करने लगते हैं और and influence outcome by secreting cytokines. तो फिर जब मैक्रोफेज आ जाते हैं तो ये आउटकम को और ज़्यादा बढ़ा देते हैं। क्यों? क्योंकि ये सिक्रेट करते हैं साइटोकाइंस को। तो जब मैक्रोफेज साइटोकाइंस को सिक्रेट करेंगे उसकी वजह से आउटकम जो इन्फ्लेमेशन का है वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा। लेकिन ये मैक्रोफेज ये एक्यूट में नहीं होते हैं, ये बाद में होते हैं, ठीक है, लेट स्टेज में होते हैं और ये पीक पे होते हैं two to three days after the onset, ठीक है। फिर उसके बाद फिर ग्रेनुलोमा वगैरह का फॉर्मेशन होता है जो आगे हम बात करेंगे क्रोनिक इन्फ्लामेशन में। तो आज की इस वीडियो में हमने बात किया एक्यूट इन्फ्लामेशन की, एक्यूट इन्फ्लामेशन के मीडिएटर्स की हमने बात किया, कंपोनेंट की बात किया, दो कंपोनेंट, और आउटकम की बात की कि पांच आउटकम इसमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये हो गया एक्यूट इन्फ्लामेशन जो कि रैपिड होता है और शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए होता है, और इसमें इन्नेट इम्यूनिटी का ज़्यादा रोल होता है, एक्वायर्ड इम्यूनिटी का इसमें काम नहीं होता है, और इसमें जो मेन सेल होता है वो न्यूट्रोफिल सेल होता है, ठीक है। तो ये हमारे मेजर पॉइंट्स थे, और हमने इन्फ्लामेसोसोम की बात की कि ये सेंसर होते हैं एक हिसाब से, और ये इंटरल्यूकिन वन को सिक्रेट करते हैं, जिसकी वजह से इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स इनिशिएट होता है।